कि अगे करके बताएंगे लेवल ऑफ ऑर्गनाइजेशन सिमेट्री लेयर्स सेघ्मेंटेशन नोटो कॉड और कौन कौई से यह हम कर चुके हैं कम्पीट फाइला अब सब पॉऔरी फेरा किया और दूसरा वाला आदा किया जेटेट पॉरी फेरा किया और सिलेंट्रेटा में री प्रडक्शन से पहले पहले का किया है यानि पॉलिमेडियूसा वाला जो हम लोग कर रहे थे यानिन कि जो लाइफ साइकलिस्की होती है और बोल सकते हो यहां इसम रहती है तो पॉरी टेरा में जो केविटी होती है उसको हम ने का us के बाद पिर उसमें राट की बाद ही नहीं domestic थी क्योंकि isp इंट्रासेलिलर में डाईजिशन अंट्रसेललर होता है č worriedresseलॉब होती है जो कि यस यहां से स्टार्ट करना है और उसके बाद पहने हां से स्टार्ट करना één कि है यहीं क्लों है सुमाइ स्टार्ट करना है सो सम आफ दर निडेरियंज एक तो यही कोशन का पॉइंट हो गया तो मैटा जैनेसिस की बात समझो करने वाले हैं यह सम आफ दर निडेरियंज पर अपलाई होता है सब पर नहीं जिनमें स्केलेटन होता है उनको हम कोरल्स कहेंगे और यह स्केलेटन कैसा होगा कैशियम कार्बोनेट का बना होगा ठीक है ओके कोरल्स बोलते हैं इनको कैशियम कार्बोनेट का जो डिपोजीशन है इनकी वाल्स में हो जाता है साथ ही साथ साइनो बैक्टिरिया भी रहते हैं तो यह बनाते हैं जो कि shallow water में different colors के होते हैं तो एक island जिसके चारों तब इस वोट ब्यानि कि किनारे किनारे पर ही वहां पर बहुत ज्यादा subs todavía होते हैं तो उसको कहते हैं अश्को रीफ में बहुत ज्यादा होते हैं तो उसको गहते हैं कोरल रीफ ठीक है one of the richest ecosystem of the world वहाँ पर exist करता है aquatic ecosystem की बात करें तो aquatic तो पूरा इन रिचेस्ट है वो coral की बात रीफ की बात करें तो coral reefs जो है जो ecosystem मनाते हैं उनका नाम इसलिए जो है क्योंकि मेंली वहाँ पर जो कौन से यह होता है तो यह होते हैं तो यह होता है कोरल अच्छा तो स्केलेटन की बात होगे अब हम बात करें पॉलिप और मेडियूसा की दो बॉड़ी फॉर्म होती है पॉलिप मेडियूसा बेसिक बॉड़ी फॉर्म से एजी है समझने के लिए इस पॉइंट ऑफ यू से पहला यह जैली फिश टाइप दिया हुआ है और य यह हमारे पास हाइड़ा या एडेम्श का यह एक्दम्पल हो जाएगा तो यहां पर हम देख रहे हैं यह जो टैंटिकल सें है इसमें टैंटिकल कैसे हैं अपवर्ड इसकी शेप कैसी है अंब्रेला शेप वलते हैं इसको सिलिंड्रिकल बोल आ तो इस ताइप से मेडियू का formation होता है कुछ में ठीक है यानि कि हमारे पास ऐसे हैं जिन में यह जो दोनों ही forms हैं यह exist करती हैं और एक organism अपनी पॉलिफ पॉर्म से मेडियूसा फॉर्म में आता है और मेडियूसा फॉर्म से किलिंड्रिकल शेप वाली जो दो बॉड़ी फॉर्म एक ही organism के लाइफ साइकल में आती हैं उसको हम कहते हैं alternation of generation जिसमें मेडियूसा फॉर्म पॉलिप बनाती है उसके बाद फिर पॉलिफ फॉर्म फिर से मेडियूसा बना लेती है इसी को हम कहते है alternation of generation या metagenesis metagenesis अब इसको याद कैसे रखो जो sex organs है sex organs होते हैं मेडियूसी में तो मेडियूसी में sex organs होंगे तो गहमीट कौन बनाएगा मेडियूसी बनाएगा मेडियूसी मदब मेडियूसा का तो जो गैमीज बनेंगे और गैमीज का जो फ्यूजन होगा वो कहां वो मतलब उसको उसके लिए रिस्पॉंसिबल कौन है मैड्यूसा है तो मैड्यूसा में जब सेक्जूल रिप्रड़क्शन होगा तो क्या बनेगा पॉलिप ठीक है और पॉलिप से आप याद कर लेना होती है तो यहां से अप याद रखनोंगे कि ऐसक्जूल रिप्रड़क्शन से पॉलिप से क्या बनता है मैं यह याद रखने का तरीका बता रहो he तो Medusa से Sexual Reproduction होता है और Polyp बनता है और Polyp में A-Sexual Reproduction होता है तो Medusa का Formation होता है और जिस Organism में यह दोनों चीज़ें हो रही होती है उसको हम कह सकते हैं कि वो Metagenesis exhibit करता है इसका मतलब क्या कुछ ऐसे भी Organism है क्या जिनमें ऐसा नहीं होता बिलकुल है बिलकुल है ऐसे Organism ठीक है यानि कि जिनमें केवल Polyp है या जिनमें केवल Medusa है ठीक है तो यह यह जाएगा the former is sasile and cylindrical form like hydra and adamsia polyp जो है sasile होता है या non-motile होता है ठीक है whereas the later is umbrella shape and free swimming to question push link कैसे free swimming form of cylindrate is known as what Medusa example क्या है औरिलिया या जैलिफिश example में आ जाता है फिर total example में जो है फाइजेलिया या पॉड़िज मैं अफ वार एडम्शिया या c-anemone penatula या c-pan gorgonia या c-pan meandrina या brain coral ठीक है तो कितने example हमें या या याद करने हैं फाइजेलिया या पॉड़िज मैं अफ वार एडम्शिया या c-anemone penatula या c-pan gorgonia या c-pan और meandrina या brain coral इससे पहले हमने कौन सा याद किया था साइफा स्काइफा या साइकन है न किसमें पॉरिफेरा में स्पॉंजिला फ्रेश वाटर स्पॉंज और यू स्पॉंजी या बाफ स्पॉंज ये तीन हमने याद किये थे पॉरिफेरा में साइकन या स्काइफा, स्पॉंजिला या फ्रेश्वाटर स्पॉंज, यू स्पॉंजिया या बाब स्पॉंज, ठीक है, यहाँ पर कौन-कौन से याद कर रहे हैं हम लोग, पाइजेलिया या पॉटिगीज मैन ओफ आर्मशिया या सी अनिमोन, पिनेटिवला सी पैन, गॉर्गोनिया सी फैन और मिन रिनास्क ब्रेन कोरल, ठीक है, ठीक है, याद रहेगा, पहला क्या है, पोरी फेरा में, स्काइफा, स्काइफा या साइकन, दोसरा क्या है, लास फ हॉंजिला या फ्रैश ओडर स्पोंज टीज़रा क्या है यूस पॉंज या बाद्स पांज फिर सिलेंट्रेटा में आ जाओ लेंट्रेटा में पहला क्या है पाइजेलिया या पॉट्गीज मैन औप और सेकिंड बिल्स क्या है अब देखो यह जो पी एचो आर वर्ड आता है ना आर्चीकॉनियो फॉ एंट्रीडयो फॉर यह सब हम में पढ़ा है तो फॉर मतलब होता है बेरिंग और टीनो टीनीडियम होने लाइक स्ट्रक्टर कॉम्ब लाइक स्ट्रक्टर तो अब इससे क्या पता चलता है कि सिर्चटर जिसमें होते हैं उसका हुआ का है यह तो हो ज़या इसका nomenclature इमंदें कॉमन नेम क्या है Earl कॉमन नेम आप ृइंटबुस भाइफोет नफ तरफ इंटवर स्वाइल इंट फिर थाईबुचीन वह त्वाइला वी पॉरी miał क्या कहते हैं है टीनों फोर्स कॉमनली नोन है सी वालनट्स और कौम जली इस कॉशन आजाएगा विच आफ दा फॉलविंग आर कॉम जली या इस और आरकॉम जली तो प्लीडो ब्रेकिया और तीनों प्लेना यह तो एक्जांपल आप याद रखेंगे देगो तीन विच कंटेंज एक्स्क्लूसिवली मरीन और्गैनिजम्स ठीक है यह दो बहुत इजी है याद करने का इसको अगर आप इसकी युनीकनेस याद कर लेते हो ठीक है जब भी पैरिस की बात आती है तो आपको पता इफल टावर है वहाँ पर ठीक है अमेरिका में स्टैच्य ओफ लिबर्टी आ जाता है तो आपको पता है ताजमेल की बात होती है तो आगरा ही आता है दिमाग में ठीक है तो युनीकनेस की वज़र से हमें चीजें याद रहती हैं तो जब भी मतलब intermingle होती हुई चीजें हो तो आप उसमें uniqueness ढूनो तो आपको याद हो जाएगा और याद रहेगा तो यहाँ पर है exclusively marine for the first time animal kingdom में कहां पर आप पढ़ते हैं तीनोफोरा में सो exclusively marine होते हैं तीनोफोर्स फिर स्टार्टिंग से देखें तो mostly asymmetric थे पोरीफेरंस उसके बाद radial थे सिलेंटरेट और टीनोफोर तो सेकेंड जो रेडियल रेडियली सिमेट्रिकल और्गैनिजम्स हैं वो टीनोफोरा में है डिपलोब्लास्टिक है क्योंकि अभी और्गैनिजम अभी शुरुवाती दोर में है evolution अभी उसका उतना हुआ नहीं है त्री जर्म लेयर नहीं है औ यहाँ पर हम बाद करते हैं इसके नोमेटलेटर की दवारा स्वारा से कि इसका नाम ऐसा क्यों रखा गया है क्योंकि यहाँ पर क्या होती हैrator चोटा तो कितनी एक्स्टेरनम रोज होती हैं यह question आ सकता है sawald तो च्टोटा सा टॉपिक है लेकिन इस पर कॉर्शन से निगो अलगलक टाइप से हो सकती है कितनी है एट है फिर कितनी है और कहां है यह matching आ जाएगा which of the following about the structure of 304 is or are correct तो उसमें कहेंगे 8 external 8 internal 4 external 4 internal ऐसे करके पूछ लेंगे अच्छा एक और चीज़ पूछ लेंगे आप से 8 external non-ciliated 8 internal ciliated 8 external ciliated 4 internal non-ciliated ठीक है? question की framing देखो इस type से हो जाएगी तो हम क्या कहेंगे? 8 होती है external होती है और ciliated होती है यह जो आपको दिख रहेंगे ठीक है? यहाँ पर समय यह ciliated होते हैं तो ciliated com plates हैं यह तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8 ठीक है? 8 external ciliated complex होती है रोज होती है आप कहेंगे सर अगर वो ciliated complex हैं तो यह क्या है? तो यह tentacles है आ जाते हैं हम दुबार से इसका काम क्या होगा? यह जो complex है locomotion ठीक है? complex का function क्या है locomotion तो tentacles का क्या काम हो जाएगा? tentacles का काम hold करने का हो जाएगा किसको प्रेको digestion is both extracellular and intracellular याद करने की कोई problem ही नहीं यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि कहां था कहां था इससे पहले वाले में बिल्कुल था by luminescence by luminescence वारा पॉइंट एक और आ जाता है अब एक living organism कर पा रहा है जिसकी वज़े से उसको कहते है इसी है वेल मार्क्ड इन टीनोफोर्स वेल मार्क्ड कहने का मतलब ऐसा है कि मेज़ॉरिटी ओफ टीनोफोर्स में बहुत अच्छे से बाइल्युमिनिसेंस मिलता फिर reproduction के point of view से देख लें तो sexes are not separate not separate वाली condition को क्या बोलोगे है हाँ जी bisexual बिलकुल bisexual या monotious बोल देंगे अच्छा reproduction take place only only bisexual mean ये भी for the first time in animal kingdom आप देख रहे हैं क्योंकि पॉरी फेरन में भी sexual asexual दोनों होता है silent rates में भी sexual asexual दोनों होता है it is all also it can be said that it is second second or third fourth unique feature if we follow the animal kingdom phyla wise evolution wise यानि कि पॉरी फेरा में ऐसा नहीं था silent rate में ऐसा नहीं था लेकिन टीनो फोरा में ऐसा है कैसा है कि only sexual reproduction habitat में भी कैसा है केवल marine है और क्या uniqueness आ गई bioluminescence तेक है ये जो चीजें है ये इसमें uniqueness दे रहे हैं plate भी complex complex well अब ये एक और बात हो गई अब यहाँ पर हम आपर हमने बात ही नहीं थी सिलेंट रेट्स में दोनों टाइप का होता है hydra में internal हो जाएगा और जो और इलिया वगरे हैं या जो वह ना कौन ओबीलिया ओबीलिया या सीफर उसमें external हो जाता है इसलिए वहाँ पर हमने external या internal दोनों में से कोई एक नहीं बोला ठीक है तो उसकी बात नहीं कर रहे हैं नाम लोग जो एक आंधी में दी हुए स्कूंट वूए देखें तो और इफैरमें कैसा था internal टीओफोर में कैसा है external कोरी का अंवता-धै कि झेलिए सीलेंट ट्रेटाव में बनता है क्या बिल्कुल बनता है तो कैसा हो गया यह हो गया इंडिरेक्ट इव्लप्मेंट एक्स्टर्नल पर्टिजिशन इंडिरेक्ट इव्लप्मेंट सेल्योल रिप्रदुक्शन और बाइसेक्शूल नेचर तीनो फुरा समझ में आया प्लूरो ब्रैकिया तीनो प्लैना युनीकनेस बता हुजरा इंडिरेक्ट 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 इंडिर इंटर्नल डवलप में इंटर्नल नहीं इंडिरेक्ट अगर्व क्या होता है जो उसका अडक और इसके बीच में लिंक और नॉर्फ लॉजिकली डिस्ट्एंट होना है उसको और दो अगे बढ़ते हैं हम पायलम प्लैटीहलमेंस की तरह प्रेटी मतलब होता है और फ्लैटी मतलब होता है फ्लैट इसलिए हम खाने की प्लेट्स को प्लेट्स बोलते हैं क्योंकि फ्लैट्स होती है तो फ्लैटी है तो में सबसे युनीक जो कैरेक्टर्स्टिक है पहली ही लाइन में लिखी हुई है कि दे आर डॉर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड पहली बार इसलिए उनको और क्या उनका कॉमन नेम क्या है कॉमन नेम है फ्लैट्वांड ठीक है इसलिए इसका इसलिए इसकी इसलिए इंपोर्टेंट है तो mostly endoparasite होते हैं एंडो पैरसाइट कौन होते हैं जो वाले होते हैं जो इंटिस्टाइब में रहें चाहे इंटिस्टाइब में रहें चाहे ब्रेन में रहें चाहे ब्लड में जाएं चाहे लिवर में शाहिजगो नी तो इनको हम क्या कहेंगे एंडो पैरताइड अब यह देखो यूदिप आ गया यहां पर पहला यूदिप और आ लिए उनिक पॉइंट क्या है इंट में सी मैट्री कैसी बाइलेटर बालेटरल दूसरा यूदिप ट् नहीं कहा आपने क्यों नहीं कहाँ विकाज भाई सिलों के केटेगरी में या उसमें सिलों है या नहीं है इसके बेसिस पे हम क्लासिफाइब करें उसके लिए यह जरूरी है कि और गैनिजम मेजो डर्म उसके पास है अब हम देखते हैं कि सिलों बनी है या नहीं बनी है अब नहीं हुआ है तो उस बारे करने की बात मेरी कुछ इंटेंशन हो पर मीज ओडर महीं ही नहीं तो वरद किया करें कि यह सिलोमेट शाहिज हो है यह उसकी बात ही नहीं कर सकते कई बार कुश्चिन आजाता है लेकिन इस ताइप से आप से पूछ सकते हैं कि तो आप सबस्क्राइब ऐस यहां रखेंगे तो टीनोफोरा में आप वोगे कि यह कुझांगे अधर्वाइस कौईदेसे अगर बात करें तो एस सिलो मेट और यू सिलो मेट का जो जो डिविजन है जो classification है वो यहां से शुरू होता है इसलिए हमने इससे पहले बोला ही नहीं है इस शिलूम की बात ही नहीं बोली हमने क्योंकि मीजोडर्म नहीं थी यहां मीजोडर्म तो होती है लेकिन वह क्या नहीं होती है और cavity बनाती नहीं है इसको हम कहते हैं एसलोमेट ट्रिपलोब्ला सबसे पहले इसके पास सबसे पहले है ऐसा है अगर इसके पास यह सारी चीजें है तो एक होता है प्रइसाइटिक अडफटेशन थी यह पैरसाइटिक अडफटेशन भी इसके पास है जब पैरसाइट इससे पहले था यह नहीं तो इसकी बात ही क्या करते हैं इंटेस्टाइन से अटेच्ट रहने के लिए इसके पास हूख सम आफ देम अब्सॉर्ब नूट्रियंट फॉर्स डिरेक्ली थ्रू दिया बॉडी सर्पेज एक और यूनिक पॉइंट यहां पर आ जाता है क्या फ्लेम सेल का इस फ्लेम सेल मतलब क्या फॉर्ड फर्स टाइम एनिमल किंडम में जो एक्स क्रीटरी ओर्गन है I when थे फ्लेम तरा यह लहां क किसमें गाम करता है ऑस्मो रहाइशन और यह कर ले लेकिन है यह लोईप पूछ लेते हैं है इसी ठीक है लेकिन साइस्क्रीसान में लोäg करता है और यहां फोर है कि इसका था सेपरेट ऌाज सेपरेट नौट तो कैसी जब इस टिने है च्विकाशपर नहींता कुछ rear के यह चैने आकंता लिए पूरिटीजिस्ट करें पूरे पाइला में कैसा है फटलाइजेशन इंटर्णल है डेवलपमेंट फॉर्ट फॉर्स ताइम में फिर से एक उनीक फीचर आ गया मैनी लार्वल स्टेजेज इसते पहले मल्टिपल लार्वल स्टेजेज नहीं है विटा लाइक प्लैनेरिया पॉसेज हाई रिजनरेशन कपैसिटी एक्जांपल दो हैं बहुत इजी है आपके लिए याद करना हाला कि यहां पर और भी बहुत से एक्जांपल्स हैं लेकिन दो एंसी आर्ट ने फिल्टर आउट के हुए है टीनिया टेपवर्म और फैश्योला या लिवर फ्यूट ठीक है फैश्योला हीपाटिक मेंबर से इसके फूर एफ्स फॉर्ट टाइम बाइलेटरल है ंट्रिपलोब्रस्टिक है एसलो मश्ट ऑब फॉर्स टाइम बाडिय सर्फेस से अब्सॉल कर रहा है सब कुछ फुरूर यहां पर प्र प्रेसे लिए प्लेम सेल पूर अब मुझे सब्सुशन ने इस तो तो अब हम बात करते हैं किसकी अब देखो सर्कुलर इन क्रॉस सेक्शन यह बड़ी इंपोर्टेंट लाइन है जब आप इसका क्रॉस सेक्शन लोगे तब यह कैसे दिखेंगे सर्कुलर इसलिए इनको हम चाहिते हैं इतने ज्यादा डाइवर्सिटी वाले जो और्गैनिजम्स हैं जिन में इतनी ज्यादा आड़ेप्टेशन्स हैं यह पहली बार आपको एनिमल किंडम में दिखने को मिलते हैं हैं यह क्या हो सकते हैं यह फ्री लिविंग भी हो सकते हैं किसी से कोई मतलब नहीं है अपना काम कूद कर लेंगे potrzeb Arc हो सकते हैं terrestri हो सकते हैं और परसाइटिक भी हो सकते हैं यह एक और इंपॉर्टेंट बात युनीकनेस है कि प्लांट्स और अनिमल दोनों में होते हैं यहां से मुझे याद आ रहा है कौन कौन याद आना चाहिए है यहां से बताएं यहां से क्या याद आना चाहिए है प्लांट्स और एनिमल में दोनों में यह एसकेलमेंट है यहां से कौन सा याद आना चाहिए हमें क्विक इतना टाइम नहीं लगना चाहिए बायो टेक से याद करो उसका नाम उसका नाम यार क्यों नहीं है पहला लेटर बता हुआ है यह यह तो इससे बहुत प्लोस थे सर ठीक है अच्छी बात है मिलोडिवीजाट जो की कि रूट डिशी कास करता है तोबेकों में नेमे टोड यानि के इसшьालमन्स का ही नाम है इस को हम क्या कहे देते हैं इसी को हम क्या कहेते है नेम जिते हैं नेम सब्सक्राइब है तो यह प्राइटिक होते हैं प्लांट में ऐस वेल एज एनिमल्स में अनिमल्स में तो हमें पता है इसका मिलोडिजिन इंकोग्नीटा किस से कनेक्शन था क्या चीज बढ़ रहे थे तो हम इसका नाम लेते हैं तो मैं जानना चाहरा हूं कि मिलोडिजिन इंकोग्नीटा से रिलेटेड क्या था वा पर किस हैडिंग के अंडर हम पड़ रहे थे वो क्या आरेने करके था खुझ आरेने आई आई समझ में हाई आरेने इंटर्फरेंस टेक्नोलोजी से हमने एक निमेटोड रजिस्टेंट प्लांट बनाया है वहाँ पर जो तोबे को है ठीक है अच्छा एक और रेलेटेड कोशन में पूछ रहा हूं कि किस निमेटोड में य यह जो टेक्नीक है यह जो यह जो इक सेल्फ डेफैंस लेवल का मेकनिजम है बता है यह से था ऐसे था उसका नाम वे चाहिए से ता एसे और वह भी उसकी स्पीशीज है जब बोलते हैं तो अधि यह से आती है सबसे पहले और ने इंटर्सरेंस टिक्नोलोजी डिसकवर हुई थी एक और एसुशेटेड़ कोशन लेलो किसमें किती डिसकवर मैं केली नी रहा है और भाई और लोग बता और लोग तुखेल रहे हैं कि आपकी बता थे रैक्सी मैलो और एंटर पायर देखोट नोबेल प्राइस फोर दिस इन टूथाज़न सिक्स यह यह इंपॉर्टन पॉइंट है यह इंपॉर्टन पॉइंट है इसके मैं उसको रिलेट करके आपको बता रहा हूं चलिए ठीक है आगे देखते हैं अब यहा है ठाइअ मैं यहां झाय बनाम हैं और यह रखने ते तंब तो यह याद रखेंगे बिटा मैं दुबारा से आपको याद दिला रहा हूं क्रॉस सेक्षिंट जब हम लेते है तो यह सर्विलर्डिश इस लिए Scalments है नहीं तो otherwise तो यह Worms जो हैं वो Elongated है न भई तो इसको round warm क्यों कहेंगे यह ऐसा warm थोड़ी है क्या करते हैं यह ऐसा warm थोड़ी है तो जो हम इसे round warm बोले हैं नहीं नहीं जब हम इसका cross section लेते हैं cross section लेने पर यह round ऐसी दिखता है that's why इसका नाम ऐसा है ठीक है ओके आगे बढ़ते हैं जैसा कि हमने पहले भी डिसकस किया था basis of classification में एक बार bilateral आ जाने के बाद कुछ exceptions हैं बागी सारे bilateral रहेंगे तो bilateral symmetrical है triple plastic तो सारे ही है without any exception यह एक यहाँ पर unique point आता है pseudo silomate हलाकि basis of classification में हम लोग discuss कर चुके हैं कि mesodermal membrane के patches यहाँ पर present होते हैं जिससे इसकी जो cavity है body cavity है वो divide हो जाती है कुछ fragments में जिसको हमने कहा है कि यह pseudo silomate है यह pseudo silomate है यहाँ पर हमने क्या कहा था pseudo silomate होते हैं यानि कि mesoderm जो है वो पूरी cavity को internally line नहीं कर रही है उसने pouches बना लिए हैं membranous pouch present है gut wall और body wall के भीच में जो स्यूडियो सिलो में है elementary canal is complete for the first time फिर से एक और unique characteristic इसकी पहला तो for the first time यहाँ पर organ system है for the first time habitat की इतनी जाधा diversity दिखती है और उसके बाद यहाँ पर complete digestive tract with a well developed muscular pharynx muscular pharynx देखो अब यही बात है endoparasite तो विटा टीनिया सोलियम भी होता है लेकिन वहाँ पर body surfaces देखो यहां तो इसको अलग से लिख लो ठीक है suction के through nutrition attain किया जाएगा ठीक है muscular pharynx for the first time यहाँ पर present है excretory tube removes body waste from the body cavity through the excretory pore अब यह जो excretory tube है इसका नाम लिख देते हैं हम यहाँ पर actually a tube क्या होती है यह पूरी पूरी एक cell होती है one large cell which is edge shaped and called as what yes rennet cell rennet cell पूरी body में एक cell होती है tube life होती है तो इसलिए excretory tube बोल दिया है यहां पर है बड़ी गौर करने वाली बात है कि यहां पर हमने नेफ्रीडिया वेफ्रीडिया कुछ नहीं बोला कि यहां नेफ्रीडिया का नाम नहीं ले रहे हैं हम लोग चलिए हमने पूरी फेरा में पढ़ा sexes are not separate इसलेंट रेटा में बड़ा जनरली वैसे हाइडरा में इस पीशीज इस टाइप की होती हैं लेकिन जनरली हमने पढ़ा sexes are not separate फिर तीनोफोरा में बोला sexes are not separate ठीक है यहां पर हम बोल रहे हैं sexes are separate diocious condition यहां पर प्रेजेंट है unisexual condition प्रेजेंट है sexual dimorphism के साथ प्रेजेंट है इंग्लिश जानते हैं आप इंग्लिश जानते हैं आप इस टर्म का मतलब नहीं जानते लेकिन इंग्लिश जानते हैं sexual ठीक है डाई मतलब दो morphism याने की appearance ऐसा organism जिसमें कि आप male और female में differentiate कर सकते हैं ठीक है तो अब उस point of view से अगर आप देखें तो आपको इसका मतलब भी पता चल जाएगा term का मतलब definition आपको पता चल जाएगी ठीक है कि अगर आप gender based पे morphological examination से differentiate कर पा रहे हैं इसी characteristic को बोलेंगे sexual dymorphism तो वो यहां पर for the first time animal kingdom में appear हो जाता है ठीक है often females are longer than males ठीक है और males में क्या होता है posterior जो end होता है this is the posterior end this is the anterior end तो posterior end क्या है curved habitat so fertilization की बात कर लेते हैं अब देखो sexual dymorphism यहां पर present है ठीक है cross fertilization internal fertilization है ठीक है और jd or id direct development or indirect development दोनों ही टाइप का यहां पर हमें मिलेगा कि डाइरेक्ट और डाइरेक्ट दोनों ही टाइप का development हमें यहां पर मिलेगा direct development करेंगा मतलब क्या है no larval stages bv parity भी यहां पर होगी और generally ओभी पैरिटी के बाद multiple larval stages भी यहां पर होगी ठीक है अब वीवी पारेटी ओए लारवा आ सकते हैं और ओवी पारेटी होटी तो भी डारवा नहीं होती है बास समझ रहें क्या वीवी पैरिटी और ओवी पैरिटी का डिरेट डेवलेप्मेंट और इंडिरेट डेवलेप्मेंट से कोई डिरेट लिंक नहीं है कि अगर वीवी पैरिटी होगी तो हमेशा जो न्यूबॉर्ण होगा वो मतलब एडल से मॉर्फोलोजिकली सिमिलर होगा वहां लार्वा नही एग से जो निकलता है वो जो न्यूबॉर्ण है वो बिल्कुल मॉर्फोलोजिकली सिमिलर होता है इडेंटिकल होता है डिस्टिंक्ट नहीं होता ठीक है ना तो कभी भी ऐसा आपको सामने आए आपके कि वीवी पैरिस है तो क्या यहां पर लार्वा होगा या नहीं ही होगा एसा कुछ कह सकते हैं क्या वी भी पैरिटी और ओवी पैरिटी को देखते हुए बिलकुल नहीं कह सकते है जहakahी बात क्लियर हो रही है इसके बाद यहां पर हमें याद क्या करना है देखें मतलब एक्जांपल्स ने क्या याद करना है एस्केरिस जो प्रॉपर राउंड व यह दोनों ही चीज़े हैं यहां पर और याद करना है तो तीन चीज़े आपको याद करनी है करता है इसको टोटल पूरा डियोडनम में यह करता है और इसको कॉमनली बोलते हैं तो अब आजाएं हम स्टार्टिंग से स्टार्टिंग से आजाएं पोरी फेरा से मैं इसको दिखाऊंगा नहीं अब सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले साइकन या इसका दूसरा क्या स्पॉंजिला या फ्रेश्वाटर स्पॉंज फिर इसके बाद हमारे पास आ जाता है इसके बाद आता है एसके बाद आता है एसके बिंस में आपर पास तीन है पहला एसके रिसिया कॉमन राउंड वांड जो है नेक्स्ट हमारे पास मुशिरेडिया या फाइलेल वांड थर्ड है एंसाइक्लोस्टोमा या फूप वांड यह बात क्लियर हो गई ठीक है चलिए गोड़ आगे देखें यूनीक कैरेक्टरिस्टिक से विल्कुल लैस यह है हमारे पास एनलीड यहां पर क्या फॉर्द यहां पर कुछ embryologically fixed नहीं है कितने segments आएंगे कितने भी आ सकते हैं हजार बारे सो पंदरसों तक वेरी करता है मतलब की overall यह कह सकते हैं तो यहां पर pseudo segmentation कहेंगे रेपिटेडली यहां पर प्रोगलोटिड्स या स्ट्रॉबिला ही हैं तो लेकिन कितने भी हो सकते हैं इसलिए यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां रखने वाली बात है कि कुछ ऐसा जरूरी है hard and pass नहीं है कि कोई भी एक characteristic है वो trend करेगी पूरे ही animal kingdom में ऐसा नहीं है प्लैटी है इसका मतलब ऐसा नहीं है कि दूसरे वाले फाइला में जो इससे उपर वाला है जो इसका इसको सक्सीड कर रहा है यानि कि यहीं थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है और यहीं फाइदा है आपका क्योंकि आपको पता जल जाता है question यहां से प्रेम हो सकता है क्योंकि यहांपर जेवक्री नहींड है जैसे अ हम यहां पर हम बोलते हैं कि भाई टीकटीव में उसके आगे सारा कैसा है Star तो इस्टी वाला हो जाएगा यहां पर आप से पुछेंगे ég MASS के क्या कुछ नहीं है क्टिक है तो लेकिन हाँ वहीं पर ये कोशन आ जाता है कि एस केलमें नहीं स्यूदो सिलोमें कंडिशन है स्यूदो सिलोमें कंडिशन है तो तो बेसिस ऑफ ट्लासिफिकेशन इस वेरी इंपॉर्टन वह जो लेक्टर है वह बड़ा important होता है अगर आपको वो समझ में आ गया तो आधा animal kingdom तो अल्रेडी हो चुका है एने लीडा से start करेंगे सबसे पहले habitat की बात कर रहे है marine और fresh water terrestrial free living दोनों और उसके बाद पर parasite अभी हमने बात की थी किस की हमने बात की थी askelman's की ठीक है askelman's में कहा था कि वही habitat diversity उसमें बहुत जाता है वह aquatic भी है टेर्स्टियल भी है parasitic और free living दोनों है वैसे ही यहां पर भी है ठीक है यहां पर भी वैसा ही है कि habitat diversity तो habitat diversity तो यहां पर भी है aquatic है aquatic में दोनों यह marine freshwater terrestrial free living sometimes parasitic भी है ठीक है सम टाइम परसाइटिक और mostly endo-parasitic एक होता है sometime और एक होता है mostly तो mostly वाला कौन सा है यह दोनों ask elements और platy elements यह mostly है ठीक है क्योंकि mostly कहने का मतलब plants और animals दोनों में अगर है तो parasitic जो इसका portion है न वो ज्यादा है विटा जो population as a parasite act कर रही है वह ascal means की ज्यादा है as compared to analyte ठीक है एनलीड में तो लिख रखा है सम्टाइम्स परसाइट है सम्टाइम्स परसाइट है सम्टाइम्स परसाइट है दूसरा organ system system ट्रिपलो ब्लास्टिक और बाइलेटरल यह तो चलेगा बेटा जहां पर कुछ अलग होगा वाहां में बताऊंगा आपको ठीक है important बात क्या है यहां पर metamoric segmentation वह जो body organs है वो repeat हो रहे हैं और जो repeat हो रहे हैं उनको हम क्या बोल रहे है metamere जैसे monomer polymer होता है वैसे यहां पर metamere metamere है और metamere ने मिलके बनी हुई पुरी बोड़ी है है सो metamorically segmented and अच्छा एक और चीज यहां पर आ गई यू सिलोमे कंडिशन या सिलोमेड भी बोल दोगे तो उसको यू सिलोमेड ही माना जाएगा दियर बोड़ी सर्फेस इस डिस्टिंटली बागड आउट इंटु सेग्मेंट्स और metamere यह भी हमने बात की ही एंड हैंस दफाइलम इस नेम एज ए एनलेडा एनलेडा मतलब एनुलस एनुलस मतलब लिटल रिंग्स तो बहुत सारी रिंग्स आप एक उसमें फॉर्म में लगा दो ठीक है यह देखो यह इंडिविज्व रिंग्स हैं तो पूरा और गैनिजम बन जाएगा तो इसलिए एनुलस से इसका नाम आया है नॉमंक्लेचर आया है एनलेडा इसके बाद फॉर्ड़ फर्स टाइम एक और चीज़ यहां पर हम लोग यूनीकनेस वाली क्यरेक्रेक्रिस्टिक पर सकते हैं जोकि हमें इसको याद रखने में हेल्प करेगी वो है लॉंजिट्यूडनल और स सब्सक्राइब की मसल्स बॉड़ी वॉल में आज आना जिसकी हल्प से क्या होता है लोगो मोशन यह इंपोर्टन पॉइंट है प्रजैंस ऑ्मसल्स ब्रजैंस आप मसल्स प्रजैंस रोज्टेंस ऊंट ऑटेज्स आधि एक गेलेड़ी इस इंपरड़न पाइंट नेरीज में लेटरल अपैंडिज होते हैं पैरा पोडिया जो कि स्विमिंग में हेल्प करते हैं रैस्पिरेशन में भी हल्प करते हैं पिर यूनिक पॉइंट अगर आप याद रखोगे तो आपको हर फाइला अलग-अलग दिखेगा अधर्वाइज लगेगा सारे में तो एक जैसे ह थे हैंन पो पर ताइम अर्य कींडनम फोर्ट ताइम यानिड्र सेक्मेंटेशन फोर्थ जो टर्म आती है नेफ्रीडिया वो भी हम यहाँ पर यूज करते हैं for the first time in animal kingdom sir आपने पेरा पोडियों में क्या बताए तो swimming और respiration respiration, locomotion नहीं है इसमें बेटा swimming है तो swimming is a type of locomotion sorry sorry तुम सोच रहोगे कि swimming मतलब swimming ऐसे भी तो करते हैं कि swimming करते रहते हैं और एक ही जगह रहते है मैं पहले वाले ही सोच रहा था तो swimming जो है swimming भी लोको मोशन का ही एक type है तो इसको हम कहेंगे ऐसा सेम एक रोड़ पर भी गुमता रहता है उसको बहुत सारे पैर होते हैं वो क्या होते हैं centipede millipede होते हैं वो यहां वो आर्थ रोपोर्ड में आते हैं ठीक है नेफ्रीडिया में कह रहा था for the first time यहां पर हम नेफ्रीडिया यूज़ कर रहे हैं आप देख रहे हैं मैं आपको दुबार आज दिखाता हूं देखो पोरी फेरा से लेके दुबार चलते हैं यूनीकनेस देखना बस ठीक है यूनीकनेस देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि कैसे एक पाइलम दूसरे पाइलम से अलागी देखो मैं ही कह रहा हूं कि जरली मरीम लेकिन फ्रेश वॉर्टर भी है वह लिएक उसमीरा में हैय। कि डाइजेशन केवल और केवल इंट्रा-सैल्विलर कहा में लेगा पूरे अनिमल किंडम में पोरि फैरा में इस पिक्यूर जिव वर्ड है वह कहां यूज करते हो पोरि फैरा में कोईनोसाइट किसकी स्पेशलाइज सेल पोरि फैरा की ठीक है और भी है लेकिन आगे बढ़ सब्सक्राइब ग्राइब लेकिन टीनों 14 तक तीनों ही दिपलोग्लास्टिक है इसके बाद पिर उसकी यूनीक हैं इसकी पाएगे चाहेंगे यह सब्सक्राजिस कहले हैं वन होता है यूट कि में यह भी है तो में यह पॉरी तो यह इसमें ब्लुख सेनारी फेरवाले थिक है पौलीप मेद्ईुसा वाले कॉन है या जैली पेष्ट या हाइड्रा यह कॉन है सिलेंद्रेट वाले और कॉम सी वालननट तो दौर्क आपेलमने तो दो क्यों व्योंक्ति-यृ-कॉन कॐम है प्लाटीजमेंटेशंचेली स्टुडो सेयमेंंटेशन किस था सीमंटेशन किसमे प्लैटीजमेंटेशन की तीन और फैस्योला किसमें मिलेंगे यह विद्यमिंटेशन कोण होता है dic stages for the first time किसमें मिलती हैं platy elements ask elements में sexual dimorphism किसमें सबसे पहले होगा platy elements obviously diaciousness किसमें होगी सबसे पहले और pre dominant plant animal दोनों में parasite for the first time कौन होते हैं ask elements ठीक है अब annelida पे आ जाओ segmentation for the first time किसमें मिलेगा एनिलेट्स में फिर longitudinal circular दोनों टाइप की muscle for the first time किसमें मिलती है एनिलेट में पैरा पोडिया और कहीं यूज कर सकते हैं नहीं कहां के वल यूज करेंगे एनिलेट एनिलेट में भी कहां यूज करेंगे निरीज फिर जो carry-on चीजें हैं वो क्या क्या है ट्रिप्लोब्लास्टिटी बाइलेटरल सिमेट्री और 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 सिस्टम और सिस्टम फॉर फर्स टाइम कहा था यूज करते हैं अब आजाओ आगे तो देख रहे हो ना आप यूनीक जो कैरेक्टरस्टिक हैं यूनीक फीचर है उसके पॉइंट ओफिस अगर आप देखते हो तो आपको हर फाइलम एक तोस्टे से अलग दिखाई देगा और इसी टाइप से इसको याद कर लेना है आप से पूछ देंगे इस टाइप से पूछ दें कि पैरा पोडिया विच फॉलिविंग में होता है तो आप क्या चूज करोगे बताओ इतना मुश्चिल तो नहीं है एक विटिक एनलिड बोलोगे भाई क्यों बोलेंगे क्योंकि इसमें लिखा है एक एक टिक एनलिड लाइक तर इसमें यूमन के लिख लाइक यूमन पब्रहिश होते हैं उसमें नहीं होता क्या कोश्षन फ्रेमिंग समझ रहे हो इस टाइप से हैं ओके आगे बढ़ें क्लो सर्कुलेटरी सिस्टम पुर्टा टाइम होगा निफ्रेडिया होगा उसमारेशन एक्षिशन में घरिगा नूरल सिस्टम कंसिस्ट आप पियर्ड गैंगलिया कि आपको यह चीज बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि हम जब नॉन कॉड़ेट की बात करते हैं और फिर उसका कंपैर्जन कॉड़ेट से करते हैं तो नॉटो कॉड फेरिंजल गिलस्रेट से पोस्टेनल टेल वगेरे के साथ-साथ यहां पर नर्व कॉड में एक आता है कि यह यह जब पर डबल वैंट्रल सौलिड नर्व कॉड होती है कि अधियर और यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर क्या है सिंगल स्पाइनल k बर पास सिंगल होती है डॉर्सल होती है है सिंगल कर सल हौलो से इस पाइनल को रड NICK यह डाइशियस होती है लेकिन अर्थवाम और लीचेस जो हैं मोनोशियस होती है तो क्लियर कट यहां पर बता दिया कि एक ऐसा फाइलम है जिसमें मोनोशियस डाइशियस फॉर्म दोनों ही मिल रही है ठीक है तो रीपरड़क्शन के पॉइंट अफ्यू से जो हम बोलते हैं उसमें यहां पर unisexual फार्म भी है और स्वा क्विख है ठीक है यहां पर तो बेटा यूनिस अग्यों होता होगा यहांपर क्रॉस फार्टिलाइजेशन ही होगा यहांपर क्योंकि बोंहीं है क्या बोलते हैं हमने तो यह वह बनाई हैं इस वीदियो जक्स्टा पोजिशन ह यहां पर साथ होता है तो यूनी हो यहां क्रॉस पर देशन होगा इंटर्नल फटिलाज़िजिशन होता है अर्थ कुकून से बेविश निकलते हैं कुकों से क्या निकलते हैं बेबी अर्थवाम निरीज फेरीटिमा फेरीटिमा पॉस्शिमा अर्थवाम फेरो नीज दिया ग्रेनिलोसा घ्रडो मैडिसिन एलिस ब्लड सकंग लीच घ्रडो मैडिसिन एलिस जरायात करो और याद करके बताओ से कैसे रिलेटेड है बताएं हिरुडिन हिरुडिन जानते हो नैचुरल ब्लड एंटी को एगुलेंट हिरुडिनेटिड ब्रैसिका नैपस हमने बनाया है आर्टिफिशल जीन सिंथेसिस से ठीक है ब्रैसिका नैपस के दानों में सीड्स से वहां से हिरुडिन एक्स्रेक्ट करके हमने सर्जरी वगरा में यूज़ करते हैं चलिए ठीक है कोई दिकत नहीं है बस मैं बता रहा था कि किस तरीके से यह पॉइंट रिलेटेड है ठीक है तो हमने क्या क्या पढ़ लिया पोरिफे